तो हेलो भाई लोग, welcome back to my channel. मेरा नाम है राजीव यादव और आज हम कंटिन्यू करेंगे हमारा पार्ट फोर हमारे fpv drone beginner series का, जिसका टॉपिक है flightcontrollers. और इस वीडियो में मैं आपको इनके बारे में ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो यार आगे बढ़ने से पहले मैं जितने भी मेरे व्यूज़ हैं उन्हें बस एक चीज़ कहना चाहता हूँ यार, इन वीडियोज़ को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है और काफ़ी ज़्यादा नॉलेज भी गैदर करनी होती है। तो अगर आपको मेरी वीडियोज़ पसंद आ रही है तो आपको मुझे सपोर्ट करने के लिए कुछ नहीं करना है यार, बस चैनल को सब्सक्राइब करना है। और अगर आपके जितने दोस्त भी हैं जो इस हॉबी में इंटरेस्टेड हैं तो उन्हें भी आप मेरी वीडियो शेयर कर सकते हो। तो बिना ज़्यादा आप लोगों का टाइम वेस्ट करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई सबसे पहले तो यही जान लेते हैं कि एक flightcontroller का काम क्या होता है। इसे हम शॉर्ट फॉर्म के लिए FC बोल लेते हैं, ठीक है। एक FC हमारे fpv drone का दिमाग होता है और जितनी भी कैलकुलेशंस होती है वो सब यही करता है, और जितने भी सेंसर्स होते हैं वो भी हमारे FC के अंदर ही होते हैं। तो हमारे flightcontroller में चार ऐसी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आते हैं हमारा MCU, उसके बाद IMU, फिर आती है हमारे BEC और लास्ट में आती है हमारी OSD chip. तो भाई सबसे पहले बात कर लेते हैं हम MCU की, जिसकी फुल फॉर्म होती है Microcontroller unit. अगर आप इस FC पे देख सकते हो, ये रहा हमारा MCU यानी हमारे Microcontroller unit. और अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसका काम होता है जितनी भी प्रोसेसिंग और कैलकुलेशंस होती है वो सब यही करता है, और जो हमारा बीटा फ्लाइट का सॉफ्टवेयर भी होता है वो भी इसी के अंदर सेव होता है। तो भाई अगली बार आती है टाइप्स ऑफ MCUs। अगर मैं आपको एक लिस्ट बताऊं यहाँ पे F1, F3, F4, F7 और H7, ये अलग-अलग जो मैंने आपको नाम बताए ये अलग-अलग MCUs हैं जो कि हमारे FC के अंदर आते हैं। और इनमें जो मेन डिफरेंस होता है वो दो चीज़ों का है, एक मेमोरी साइज़ का और एक तो कैलकुलेशन स्पीड का। यानी जो हमारे F7 के MCUs हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्पीड में और मेमोरी साइज़ में ज़्यादा होंगे हमारे F3 के MCU से। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं F3 MCU की। अगर आप पाँच साल पहले इस हॉबी में आते तो आपने देखा होगा मार्केट में F3 के जितने भी flightcontrollers हैं वो भरे हुए हैं और यही सेल होते थे। लेकिन आज की डेट में वो आउट ऑफ प्रोडक्शन हो चुके हैं और उसका एक रीज़न है, सबसे पहला तो जो बीटा फ्लाइट का सॉफ्टवेयर है वो थोड़ा बड़ा है और जो हमारे F3 के MCUs है उनकी स्टोरेज कैपेसिटी थोड़ी कम होती है, इसलिए बीटा फ्लाइट अब उसे सपोर्ट नहीं करता और अभी आउट ऑफ प्रोडक्शन हो चुके हैं। उसके बाद आते हैं हमारे F4 के MCUs। जो हमारे F4 के MCUs हैं वो सबसे ज़्यादा सेल होते हैं, यानी सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं हमारे FC में, क्योंकि वो अफोर्डेबल भी होते हैं और काफ़ी ज़्यादा बेटर परफॉर्म करते हैं FC से, F3 से। और जो हमारे F4 के MCUs हैं वो भी दो अलग-अलग वर्जन में आते हैं। सबसे पहले आता है हमारा F411 और उसके बाद F405। जो F411 MCU है वो साइज़ में थोड़े छोटे होते हैं और कम पावरफुल होते हैं, इसीलिए वो अफोर्डेबल और छोटे साइज़ के एम flightcontrollers में आते हैं। और उसके बाद जो F405 के हमारे MCU है वो थोड़े बड़े साइज़ के FCs में आएंगे और काफ़ी पावरफुल भी होते हैं और साइज़ में भी थोड़े बड़े होते हैं। तो भाई इसके बाद आते हैं हमारे F7 और H7 के MCUs। ये हमारे F4 से भी थोड़े और बेटर होते हैं कैलकुलेशन स्पीड और मेमोरी साइज़ में, लेकिन अगर आप मुझसे पूछो तो इतना कोई डिफरेंस आपको पता नहीं लगेगा जब आप अपने ड्रोन को उड़ाओगे। तो आप F4 लो या F7 लो, कोई दिक्कत नहीं है, ये दोनों सेम ही परफॉर्म करेंगे। बस एक चीज़ है, F3 के अगर आपको flightcontrollers अगर मिल रहे होंगे आज की डेट में भी तो उन्हें थोड़ा अवॉइड करना बस। तो भाई हमारा अगला टॉपिक आता है IMU, जिसकी फुल फॉर्म होती है इनर्शियल मेजरमेंट यूनिट। अगर इस flightcontroller पे आप देख सकते हो, ये रहा हमारा IMU की चिप और इसका काम क्या होता है, ये जो हमारी IMU की चिप होती है इसमें हमारे दो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेंसर्स होते हैं। सबसे पहला तो हमारा एक्सेलरोमीटर और उसके बाद हमारा जायरोस्कोप। ये दोनों सेंसर्स हमारे IMU chip के अंदर आते हैं और उनका काम क्या होता है, हमारा ड्रोन इस वक्त किस एंगल पे है, हम आगे हैं पीछे हैं, हमारा फेस किधर है, और जो हमारे मोड्स भी होते हैं एंगल और होराइजन, वो सब हम इसलिए यूज़ कर पाते हैं क्योंकि हमारे पास एक IMU का सेंसर है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और अगर मैं आपको टाइप्स ऑफ IMUs बताऊँ, तीन बहुत ही सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले IMU sensors हैं। सबसे पहले तो MPU 6000, उसके बाद BMI 270 और उसके बाद एक और सेंसर भी है, उसका नाम याद नहीं आ रहा, वो मैं यहाँ पे लिख दूंगा। ये सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं हमारे FC में। और अगर हम बात कर रहे हैं सेंसर्स की, तो मैं आपको एक सेंसर और बता देता हूँ जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट तो नहीं होता, लेकिन आजकल काफ़ी सारे FC में आने लग गया है, और वो है बैरोमीटर, जिसका काम होता है हाइट बताना कि आपका ड्रोन इस वक्त किस हाइट पे है। तो भाई अगला टॉपिक आता है BEC, जिसकी फुल फॉर्म होती है बैटरी एलिमिनेशन सर्किट। यार जो हमारा fpv drone होता है उसमें काफ़ी सारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स होते हैं जो कि 5 वोल्ट्स पे काम करते हैं, कोई 9 वोल्ट्स, कोई 12 वोल्ट्स पे काम करते हैं। और जो हमारी लीपो बैटरीज होती हैं वो तो 4S और 6S पे होती है। इसका मतलब कि वोल्टेज काफ़ी ज़्यादा हाई होती है और अगर आप डायरेक्टली उन्हें इतनी वोल्टेज दोगे तो वो ख़राब हो जाएंगे। इसलिए हमारे flightcontroller में BEC आता है। अगर मैं आपको यहाँ पे दिखा सकूँ, ये रहा मेरे FC के अंदर ये दो BEC, जिनका काम क्या होता है, उस ज़्यादा हाई वोल्ट्स हाई वोल्टेज को डाउन करना जितने भी रिक्वायर्ड है। अगर आप मुझसे पूछो तो मेरे FC में मेरे पास दो BEC हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे एक 5 वोल्ट्स का BEC है और एक 9 वोल्ट्स का BEC। तो अगला पार्ट आता है OSD। OSD की फुल फॉर्म होती है ऑन स्क्रीन डिस्प्ले। यार अगर आपको अपने ड्रोन की काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन चाहिए रियल टाइम अपने FPV goggles में, फॉर एग्जांपल आपकी बैटरी की वोल्टेज कितनी है, आप कितनी बैटरी कंज्यूम कर चुके हो, आपका ड्रोन इस वक्त किस डायरेक्शन में है, और, और GPS की इन्फॉर्मेशन भी अगर आपको चाहिए तो उसके लिए आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है OSD की चिप। तो अगर अपने FC को ख़रीदो तो उससे पहले बस ये चीज़ ध्यान रख लेना कि आपके FC में यहाँ पे एक OSD की चिप है, और ख़ासकर ये वाली, ये नंबर मैं यहाँ पे नाम लिख देता हूँ, तो अपने FC को ख़रीदने से पहले ये चीज़ ज़रूर देखना कि आपके पास ये वाली OSD chip है। तो भाई हमारा अगला पॉइंट आता है माउंटिंग पैटर्न। जो हमारे चार बहुत ही ज़्यादा सबसे ज़्यादा माउंटिंग पैटर्न यूज़ होते हैं वो है थर्टी बाई थर्टी, फिर ट्वेंटी बाई ट्वेंटी, फिर सिक्सटीन बाई सिक्सटीन, और जो हमारे all in one A I O flightcontrollers होते हैं वो यूज़ करते हैं twenty five point five into twenty five point five M M की स्पेसिंग। इनका मतलब क्या होता है, फॉर एग्जांपल ये रहा मेरा FC, इसमें इस छेद से लेके इस छेद के बीच में ट्वेंटी एम एम का गैप है, तो मैं बोलूँगा ये ट्वेंटी बाई ट्वेंटी पैटर्न के साथ आता है। फॉर एग्जांपल ये रहा मेरा फ्रेम और मैं यहाँ पे अपने FC को प्लेस कर देता हूँ और आप देख सकते हो एकदम परफेक्टली बैठा हुआ है क्योंकि मेरे फ्रेम और मेरे FC की जो माउंटिंग पैटर्न है वो परफेक्ट है। तो इन दोनों चीज़ों में से ख़रीदने से पहले, यानी अपने FC या फिर अपने फ्रेम को ख़रीदने से पहले ये चीज़ ज़रूर देख लेना कि वो आपस में कंपैटिबल हैं कि नहीं। तो भाई हमारा अगला पॉइंट आता है UART, जिसकी फुल फॉर्म होती है universal asynchronous receiver and transmitter. मैं जानता हूँ तुम लोगों की खोपड़ी ख़राब हो गई है सुन के, भाई तो क्या बोल रहा है, मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। सिंपल सी बात है, बहुत ज़रूरी टॉपिक है तो ज़रूर सुनो।
हमारे जो flightcontroller होता है उसमें अलग अलग UART के पैड होते हैं और एक UART के पैड में एक TX का पैड होता है और एक RX का पैड। और ये होता किस लिए, जो दूसरे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होते हैं, फॉर एग्जांपल जो हमारा रिसीवर हो गया या फिर हमारा VTX वीडियो ट्रांसमीटर हो गया, उससे बात करने के लिए और सुनने के लिए। अब यहाँ पे मैं फॉर एग्जांपल जो मेरा रिसीवर है इसको ले लेता हूँ और ये जो मेरा flightcontroller है उसके डायग्राम के अकॉर्डिंग ये जो मेरा पैड है सबसे ऊपर आप देख सकते हो जो सोल्डर कर रखा है वो है TX का पैड और उसके नीचे है RX का पैड। ये पैड दोनों है रिसीवर के लिए। अब यहाँ पे जो मेरा TX का पैड है वो मैं अपने रिसीवर के RX के पैड पे सोल्डर करूँगा और जो मेरा रिसीवर का TX का पैड है वो मैं अपने flightcontroller के RX के पैड पे सोल्डर करूँगा, जिससे क्या होगा, जब मेरा flightcontroller को कोई इन्फॉर्मेशन देनी होगी यानी कोई इन्फॉर्मेशन बोलनी होगी तो वो TX के पैड से हमारे रिसीवर के RX के पैड पे बोलेगा और ये अपने RX के पैड से सुनेगा। और जब मेरे रिसीवर को कुछ बोलना होगा तो वो अपने TX के पैड से बोलेगा और जो हमारा flightcontroller है वो अपने RX के पैड से उसे सुनेगा। तो एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, जो हमारा TX का पैड होता है वो ट्रांसमिट के लिए होता है और RX का पैड रिसीविंग के लिए, यानी TX मतलब बोलना और RX मतलब सुनना। और ऐसे हमारे पास जो हमारे FC में कई सारे UART के पैड्स हो सकते हैं। मेरे FC में मेरे को दो UART के पैड्स मिले, ये दोनों का पेयर तो हो गया रिसीवर के लिए और दो मेरे को एक एक पेयर और मिला है मेरे VTX के लिए। जो अलग अलग FCs होते हैं flightcontroller, उनमें आपको और भी UARTs मिल सकते हैं, तो ये चीज़ आप ज़रूर देख लेना अपने FC के अंदर। तो भाई बस एक लास्ट पॉइंट रह जाता है FC और ESC के कनेक्शन के बारे में। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हो, सात वायर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है जो कि हमें ESCs और हमारे FC को कनेक्ट करने के लिए होती है। पहली अगर यहाँ पे आप दो देख सकते हो, पॉजिटिव एंड नेगेटिव। जब हम अपनी बैटरी को यहाँ पे ESC से कनेक्ट करते हैं तो जो बैटरी की वोल्टेज होती है इन दोनों वायर्स के थ्रू हमारे जाके FC को पावर अप करती है और हमारे FC को ये भी पता चलता है कि बैटरी की वोल्टेज कितनी है। उसके बाद आ जाता है हमारा करंट सेंसर की वायर, जो आप यहाँ पे देख सकते हो सी, ये जो वाइट वायर है, ये जो हमारा करंट सेंसर है ये हमें इंफॉर्मेशन देता है कि हम कितनी करंट कंज्यूम कर रहे हैं, यानी कितनी बैटरी कंज्यूम कर चुके हैं, वो सब इन्फॉर्मेशन देता है हमारे FC को। और उसके बाद जो हमारी जो लास्ट फोर वायर्स होती हैं वो है फोर थ्री टू वन। ये इसलिए होती हैं क्योंकि हमारा FC फिर इंफॉर्मेशन देता है इन चारों वायर्स के थ्रू ESCs को कि किस मोटर पे कितनी पावर जानी है और वो सारी चीज़ें। और यही वो सात वायर्स थी जिससे हम कनेक्ट करते हैं हमारे FC और ESCs को। और हमारी वीडियो भी यहीं पे एंड होती है। तो आज की वीडियो के लिए इतना था। Thank you very much for watching this video and I hope आपको ये वीडियो देख के काफ़ी सारी नॉलेज मिली होगी। और अगर अभी भी आपको कोई डाउट हो तो प्लीज़ मुझसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछना। And thank you very much for watching this video.